नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। शिक्षा विभाग में पदोन्नति लटकी, अट्ठासी पद खाली। बेसिक और माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ाई पर सरकार का विशेष जोर है। स्कूलों में पढ़ाई की ऑनलाइन मॉनिटरिंग कराई जा रही है। शिक्षा अधिकारी निरीक्षक कर निरीक्षण कर सेल्फी भेज रहे हैं, लेकिन पढ़ाई व्यवस्था ठीक कराने, विभागीय कार्य व समस्याएँ समय पर निपटाने का जिन पर दायित्व है उनकी बहुत कमी है। स्थिति यह है कि शिक्षा विभाग के में समूह क के सृजित एक सौ अट्ठानवे पदों में से अट्ठासी रिक्त हैं, उन पर प्रभारी नियुक्त हैं। इनमें प्रदेश स्तर के भी पद हैं। इतना ही नहीं, प्रदेश स्तर के दो दो पद तक एक ही एक ही अधिकारी के पास हैं। कार्य की अधिकता से जहां विभागीय कामकाज में देरी होती है, वहीं अधिकारियों में समय से पदोन्नति न मिलने पर निराशा है। विभागीय व्यवस्था में शिक्षा निदेशालय के चार पद सृजित हैं, जिनमें शिक्षा निदेशक माध्यमिक, बेसिक, राज्य शैक्षिक और अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद का और साक्षरता है। इनमें से सिर्फ माध्यमिक निदेशक पूर्णकालिक हैं, शेष तीन पदों पर प्रभारी कार्यरत हैं। इसी तरह अपर शिक्षा निदेशक एडी स्तर के बारह पद पद प्रदेश में सृजित हैं। इनमें एक पद कैंप कार्यालय लखनऊ तथा एक पद शिक्षा निदेशालय मुख्यालय प्रयागराज में है। इसके अलावा एडी राजकीय पत्राचार, सचिव माध्यमिक शिक्षा परिषद प्रयागराज, महिला शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा, सीमैट निदेशक, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी, साक्षरता और संयुक्त सचिव शासन का पद हैं। इनमें सिर्फ चार पदों पर अपर शिक्षा निदेशक नियुक्त हैं, शेष आठ पद प्रभारियों के भरोसे हैं। प्रदेश स्तर के इन पदों में एडी राजकीय के पास एडी पत्राचार का तथा एडी माध्यमिक के पास सचिव बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश का प्रभार है। मंडल स्तर के पदों पर भी अधिकारियों की कमी है। मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशक के बाईस पद सृजित हैं। इनमें जेडी अर्थ, जेडी महिला शिक्षा तथा दो पद आ, जो आपके कैंप कार्यालय में है, जिनमें एक बेसिक व माध्यमिक में है। शेष अट्ठारह पद मंडल मुख्यालय में है। मंडलीय उप शिक्षा निदेशक स्तर मतलब डीडीआर स्तर के प्रदेश में सृजित एक सौ आठ पदों में इकतीस खाली हैं, जिस पर प्रभारियों को की तैनाती मिली है। अब देखिए सबसे बड़ी समस्या क्या है। सबसे बड़ी समस्या प्रदेश सरकार की यहाँ पर यह है कि समय पर कार्य ना होना। समय पर कार्य ना होने का मतलब ये है, अगर समय पर नियुक्तियाँ हों, समय पर promotion हो, तो कोई कार्य अटकेगा नहीं, क्योंकि जो कार्य के लिए जिस व्यक्ति को होना चाहिए वो व्यक्ति वहाँ मौजूद ही नहीं है। अब यहाँ पर जैसे शिक्षा विभाग में बड़े-बड़े अधिकारियों के पदों पर promotion इतने सालों से नहीं हुए हैं, तो उस छोटे कर्मचारी मतलब शिक्षकों की क्या बात की जाए। अगर हम बेसिक शिक्षा की ही बात कर लें तो सालों साल हो चुके हैं यहाँ पर लोगों के promotion नहीं हुए हैं। लोग सहायक अध्यापक के पद पर ही रिटायर होने की कगार पर आ चुके हैं। अब आप सोचिए कितनी बड़ी विडंबना है। जो व्यक्ति करीब करीब पंद्रह साल से नौकरी कर रहा है वो आज भी सहायक अध्यापक बन के ही नौकरी कर रहा है। अब विभाग में जब इस प्रकार की शिथिलता रहेगी तो आप शिक्षकों से कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि अच्छे प्रकार से वो पढ़ा भी लें, अच्छे प्रकार से वो कार्य भी कर लें।
भाई जब आप चाहे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस की बात करिए, अगर दिवाली बोनस नहीं मिलता है, उनको इंसेंटिव्स नहीं मिलते हैं, उनकी अगर बीच बीच में पगार नहीं बढ़ाई जा बढ़ाई जाती तो वो नौकरी छोड़ के अलग कंपनी में चले जाते हैं। अब शिक्षा विभाग की बात करते हैं हम केवल, तो यहाँ पर बेसिक में माध्यमिक में शिक्षकों की नियुक्ति होने के बाद वो जीवन पर्यंत उसी पद पे ख़त्म हो जा रहे हैं। हम बेसिक और एडेड विद्यालयों की बात करें और चाहे रा, राजकीय इंटर कॉलेज की बात करें, promotion नामक चीज़ दिखती ही नहीं है दूर दूर तक। हम बेसिक की बात कर रहे हैं, हम अपने अगल बगल के विद्यालयों की बात कर रहे हैं, लोग पंद्रह पंद्रह साल से नौकरी कर रहे हैं लेकिन आज भी सहायक अध्यापक हैं, जबकि पाँच साल के बाद वो एलिजिबल हो जाता है promotion के लिए। अरे पाँच साल के बाद चलिए आपने दस साल बाद उसको तो जो उसका वेतन क्रमांक होता है वो तक मिलने लग जाता है कि हेडमास्टर वाला वेतन उसको मिलने लग जाता है, छियालीस सौ ग्रेड पे पर उसको प्रमोट कर देते हैं, लेकिन उसका पद नहीं बढ़ता है, वो है आज भी सहायक अध्यापक। और तो और बेसिक के तो इतने बुरे हाल हैं कि आप हेडमास्टर के ऊपर कुछ बन नहीं सकते। आप बेसिक में क्या है, प्राइमरी के हेडमास्टर बनिए या जूनियर के सहायक बनिए और फिर जूनियर के हेडमास्टर बन के आप ख़त्म हो जाएंगे। ऊपर जाने का कोई स्कोप ही नहीं है। आप देखिए एक बात समझिएगा, विभाग शिथिल इसी वजह से है। जैसे ही अगर विभाग में प्रमोशंस हों, ऊपर जाने तक की लोगों में एक ललक हो, तो जो कर्मचारी है वो एक्टिव रहते हैं, वो काम करना चाहते हैं, क्योंकि अगर वो काम करेंगे तो उनको ऊपर जाने का मौका मिलेगा। लेकिन ऐसा है ही नहीं, उनको पता है कि हम जान भी दे देंगे तो भी हम इसी में मर जाएंगे, क्योंकि उनको promotion मिलना ही नहीं है। दस दस पंद्रह पंद्रह साल हो चुके हैं, promotion नहीं मिल रहा है। तो खुद ही शायद सरकार या विभाग के जो ऊपर के जो भी कर्मचारी हैं आप कह लीजिए, वो शिथिलता पैदा कर रहे हैं जानबूझ के। अब ऊपर भी देखिए इतने बड़े बड़े पद खाली हैं तो डिसीजन लेगा कौन? अब एक इंसान के पास दो दो तीन तीन का प्रभार है, तो वो किसी वो क्या कर रहा है, वो बेसिक्स पूरे कर रहा है, हर विभाग की वो मोटी मोटी चीज़ वो कंप्लीट कर रहा है। लेकिन जो चीज़ शायद ज़रूरी है, जैसे promotion एक बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, चाहे वो अधिकारी हो, चाहे वो कर्मचारी हो, चाहे वो ग्रुप डी हो, चाहे वो क्लर्क हो और चाहे वो शिक्षक हो, सबके लिए promotion बहुत ज़रूरी है। उसका सीधे सीधे इफेक्ट पड़ता है उसकी कार्यशैली पर। अगर आपको पता है कि आप ज़्यादा करेंगे तो आपको ज़्यादा मिलेगा, तो आप ज़्यादा करेंगे। अगर आपको पता है कि मैं ज़्यादा करूँगा तो भी मुझे उतना मिलेगा, तो आप करेंगे ही नहीं। एक वक्त आएगा तो आपको लगेगा कि भाई जाओ भाड़ में जाओ। वही स्थिति विभाग में बनी हुई है और बेसिक में तो ये स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है। उम्मीद है सरकार इस पर ध्यान दे, ऊपर भी promotion करे, नीचे भी promotion करे। कुछ नया जब मिलेगा तो वो नया करके भी दिखाएंगे, लेकिन इस हिसाब से स्थिति चलती रहेगी तो बस बदनाम होता रहेगा विभाग, और सरकारी कर्मचारी और सरकारी विभाग को लोग हमेशा केवल बुरी नज़र से ही देखते रहेंगे। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।